क्या आप जानना चाहते हैं कि ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर में माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर को कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं? या आप चेक करना चाहते हैं कि आपके बच्चे में यदि autism है तो माइल्ड है, मॉडरेट है या सीवियर है, और यह कैसे आपके बच्चे के थेरेपी प्लान को कस्टमाइज करने में हेल्प करेगा, तो यह वीडियो आपके लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर D.K. Rai. आज हम बात करेंगे कि autism में थ्री लेवल्स क्या होते हैं, यानी लेवल वन या माइल्ड autism, लेवल टू या मॉडरेट autism और लेवल थ्री या सीवियर autism, और कैसे यह आपके बच्चे के थेरेपी प्लान को कस्टमाइज करने में हेल्प कर सकता है, यह भी जानेंगे। लेवल वन autism, जिसमें कि बहुत ही कम हेल्प की या सपोर्ट की आवश्यकता होती है, मिनिमम सपोर्ट चाहिए होता है, क्योंकि बच्चा केवल सोशलाइजेशन में उसके प्रॉब्लम होती है, लेकिन अपने डे टू डे एक्टिविटीज वो प्रॉपरली मैनेज कर लेता है। डे टू डे एक्टिविटीज में उसे सपोर्ट की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन सोशल चैलेंजेज होते हैं, सोशलाइजेशन में उसे इशू होता है, वो अकेले रहना पसंद करता है, दूसरे बच्चों के साथ घुलता मिलता नहीं है। लेकिन इन बच्चों की ताकत क्या है, स्ट्रेंथ यह है कि लेवल वन autism वाले बच्चों में अक्सर कुछ स्पेशल स्किल्स होते हैं, उनके स्पेशल इंटरेस्ट होते हैं, जैसे वो एजुकेशन में, आर्ट्स में, साइंस में एक्सीलेंट परफॉर्म कर सकते हैं, और उनकी डिटेलिंग पावर भी बड़ी अच्छी होती है, उनकी मेमोरी बहुत अच्छी होती है। इससे क्या होता है कि वो आर्किटेक्चरल फील्ड में या अन्य फील्ड में बेहतर काम कर सकते हैं, जहां इनके इस स्किल को यूज किया जा सके। लेकिन इसके साथ ही लेवल वन autism में कुछ चैलेंजेज भी होते हैं, जैसे कि वो सोशल क्यूज को नहीं समझ पाता है, इशारे से बात आप बोलें तो वो नहीं समझेगा, वो फ्रेंडशिप को कैसे मेंटेन करके रखते हैं वो नहीं कर पाता है, सेंसरी सेंसिटिविटी को कैसे मैनेज करें और कैसे अपने आप को काम डाउन करें नहीं कर पाता है, और साथ ही कुछ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को भी नहीं समझ पाता है। अब इसमें क्या सपोर्ट चाहिए, तो यदि हम प्रॉपर वे में इस पर काम करें तो इसको सोशलाइजेशन की आवश्यकता होती है कि बच्चे को दूसरे बच्चों के साथ ले जाकर घुलने मिलने के लिए प्रमोट करें, पार्क में ले जाएं, स्कूल में ले जाएं, ताकि बच्चा दूसरे बच्चों से घुले मिले, दूसरे लोगों से इंटरेक्ट करे, अलग-अलग लोगों से मिलवाइए, ताकि बच्चे का प्रॉपर सोशलाइजेशन हो सके। तो लेवल वन autism में सोशलाइजेशन इंपॉर्टेंट होता है, जबकि लेवल टू autism या मॉडरेट autism जिसे कहते हैं, इसमें अधिक सपोर्ट की आवश्यकता होती है, क्योंकि बच्चा अपनी डे टू डे एक्टिविटीज भी सेल्फ डिपेंडेंट वे में नहीं कर पाता, उसको थोड़ी सपोर्ट की आवश्यकता होती है। साथ ही उसे सोशल कम्युनिकेशन और इंटरेक्शन में भी प्रॉब्लम होती है, और अन-, इसके लिए अलग-अलग एरियाज में उसके चैलेंजेस उसे फेस करने होते हैं, इसलिए उसे अधिक सपोर्ट की आवश्यकता होती है। डे टू डे एक्टिविटीज में भी वह सपोर्ट चाहता है।
इन सब चैलेंजेस के बावजूद इन बच्चों में क्या होता है, कुछ स्ट्रेंथ भी है। जैसे लेवल टू एएसडी वाले बच्चों में प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल बड़ी अच्छी होती है, एजुकेशन और आर्ट्स में अच्छा परफॉर्म करते हैं, जो उनके लिए स्ट्रेंथ का काम करता है। अब इनके कुछ चैलेंजेज भी होते हैं। इन चैलेंजेज में सबसे बड़ा चैलेंज होता है कि सोशलाइजेशन का इशू होता है कि दूसरे बच्चों के साथ घुलेगा मिलेगा नहीं, बच्चा अकेले रहना पसंद करेगा, बातचीत नहीं शुरू करेगा या उसको मेंटेन नहीं कर पाएगा, दूसरे लोगों के अप्रोच को नहीं समझ पाता है, डे टू डे रूटीन में अगर चेंज किया जाए तो बच्चा परेशान हो जाता है। ये सारे चैलेंजेज होते हैं जो लेवल टू autism या मॉडरेट autism में फेस करना होता है। अब इसमें क्या सपोर्ट चाहिए, तो बच्चे को एक कंस्ट्रक्टिव इंटरवेंशन प्लान बनाना होगा ताकि बच्चा प्रॉपर वे में, जिसमें स्पेशल एजुकेशन हो, बिहेवियर मॉडिफिकेशन हो और डे टू डे एक्टिविटीज़ के लिए सपोर्ट हो, इस तरह से इंटीग्रेटेड प्लान हो जो बच्चे को सपोर्ट कर सकता है। अब अगला है लेवल थ्री autism या सीवियर autism. इसमें बहुत ही अधिक सपोर्ट की आवश्यकता होती है। बच्चा पूरी तरह से पेरेंट्स पे डिपेंडेंट हो जाता है, बिल्कुल सोशलाइजेशन, इंटरेक्शन की प्रॉब्लम होती है, एडेप्टेशन की प्रॉब्लम होती है। बच्चा एक जगह से दूसरी जगह जाने में परेशान हो जाएगा, एक थोड़ा भी रूटीन चेंज होने में परेशान हो जाएगा, बिल्कुल वो फिक्स टाइम पे खाना चाहेगा, फिक्स टाइम पे सोना चाहेगा, तो इसलिए उसको रिजिड बिहेवियर हो जाता है और हर चीज़ में वो रिजिडनेस शो करता है, शेड्यूल भी उसका रिजिड हो जाता है। अगर थोड़ा भी परिवर्तन करें तो बच्चा परेशान होने लगता है। तो ऐसे में हमें क्या करना होगा, बच्चे की स्ट्रेंथ भी को पर फोकस करना होगा। बच्चे की स्ट्रेंथ क्या है, इन बच्चों में ये विजुअल लर्नर होते हैं, इसलिए इनको हम पिक्चर एक्सचेंज कम्युनिकेशन सिस्टम या अदर मेथड से चीज़ें कम्युनिकेट करना सिखा सकते हैं और एक फिक्स रूटीन बना करके विजुअल शेड्यूल बना करके दे दें तो उसको ये प्रॉपरली फॉलो कर लेते हैं। तो इनके विजुअल लर्निंग स्किल और फिक्स रूटीन को यूटिलाइज करके इनके क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करने के लिए प्लान किया जा सकता है। अब इसमें चैलेंजेस क्या हैं? सोशल लेवल पर सबसे अधिक चैलेंजेज इन्हें फेस करना पड़ता है। ये वर्बल कम्युनिकेशन में काफ़ी चैलेंजेज फेस करते हैं, जैसे कुछ ही शब्द बोल पाते हैं या बिल्कुल ही नहीं बोलते। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में भी इन्हें चैलेंजेज फेस करना पड़ता है। अब इन्हें किन किन सपोर्ट की आवश्यकता होती है? इन बच्चों को एक मल्टी डिसिप्लिनरी टीम के द्वारा special education, communication, speech therapy, behaviour modification, activity of daily living, इन सारी चीज़ों में उसे सपोर्ट की आवश्यकता होती है और इसमें हमें सपोर्ट करना होगा ताकि बच्चा प्रॉपर इम्प्रूव कर सके और क्वालिटी ऑफ लाइफ को मेंटेन कर सके।
इस तरह से अब आप जान चुके हैं कि autism के माइल्ड मॉडरेट सीवियर में क्या-क्या वेरिएशन होता है और कैसे उनका अप्रोच अलग-अलग होता है और कैसे ये हमारी थेरेपी प्लान को कस्टमाइज करने में हेल्प कर सकता है। अब इनमें क्या निहितार्थ और विचार है। निहितार्थ में यह है कि इसमें इंडिविजुअल वेरिएशन होता है, मतलब one size fit all approach नहीं चलता है। autism में one size fit all approach नहीं चलता है क्योंकि अलग-अलग बच्चे के लिए अलग-अलग हमें कस्टमाइज थेरेपी प्लान बनाना होता है, क्योंकि हर बच्चे की नीड्स और चैलेंजेज अलग-अलग होते हैं और उनकी नीड्स एंड चैलेंजेज को देखते हुए कस्टमाइज थेरेपी प्लान बनाना होता है। और अगला होलिस्टिक अप्रोच अपनाना होता है जिसमें physical, mental, social, emotional approach को इंटीग्रेट किया जाता है। इन सारी चीज़ों को देखते हुए अगर कस्टमाइज थेरेपी प्लान बनाया जाए, बच्चे के माइल्ड मॉडरेट सीवियर को देखते हुए एक प्रॉपर वे में बच्चे को ट्रीट किया जाए तो बच्चे में की क्वालिटी ऑफ लाइफ में काफ़ी सुधार हो सकता है। इस प्रकार सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो है अर्ली इंटरवेंशन। कि अगर आप बच्चे में अधिक सुधार चाहते हैं तो जितना हो सके अर्ली इंटरवेंशन पे फोकस करें। उसके बाद से बिहेवियर मॉडिफिकेशन या ABA therapy, speech and socialisation भी बच्चे को हेल्प कर सकता है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि ये एक लाइफ लॉन्ग डिसेबिलिटी है और ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर खासतौर से लेवल थ्री autism में जीवन भर सपोर्ट की आवश्यकता होती है। लेकिन फिर भी हम के सेल्फ डिपेंडेंट बनाने के लिए ट्रांजिशन प्लान बना सकते हैं, इन्हें वोकेशनल ट्रेनिंग दे सकते हैं, इन्हें कम्युनिटी सपोर्ट प्रोवाइड करा सकते हैं, जिससे कि बच्चा एक प्रॉपर क्वालिटी ऑफ लाइफ को मेंटेन करते हुए अपने लाइफ को फुलफिलिंग लाइफ के रूप में परिवर्तित कर सके। यदि अब इस प्रकार से हम कस्टमाइज थेरेपी प्लान और अर्ली इंटरवेंशन के द्वारा बच्चे की क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके बच्चे का डायग्नोसिस लेट हुआ है तो भी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जब जागो तभी सवेरा, यानी जब भी आपने जान गए कि आपके बच्चे को autism है तो प्रॉपर वे में उस इंटीग्रेटेड वे में काम करना शुरू कर दीजिए, ताकि जिस एज में भी आप मेहनत करेंगे, चाहे बच्चे की एज कुछ भी है, जितना मेहनत करेंगे उस हिसाब से बच्चे में इम्प्रूवमेंट डेफिनेटली होगा। तो इसलिए किसी भी एज में आप उम्मीद न छोड़ें, लगातार मेहनत करते रहें और बच्चे में इम्प्रूवमेंट होगा, कम होगा या अधिक होगा ये अलग मुद्दा है, लेकिन किसी भी एज में अगर आप मेहनत करेंगे तो बच्चे में कुछ न कुछ सुधार अवश्य होगा। इसलिए हमेशा आशावान बने रहें और बच्चे में लगातार मेहनत करते रहें, बच्चे की क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव होगी। अब इस तरह से आप जान गए हैं कि कैसे आप बच्चे के माइल्ड मॉडरेट सीवियरिटी को, को जानते हुए अर्ली इंटरवेंशन के द्वारा बच्चे की क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव कर सकते हैं। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों के साथ शेयर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।